Good morning everyone, welcome back to my online Hindi class. आज मैं आपको आपकी बुक का पार्ट दो जीवन का लक्ष्य पढ़ाऊंगी। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम चैप्टर के बारे में कुछ समझ लेते हैं। जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए एक निश्चित लक्ष्य होना अति आवश्यक है। जिस तरह निश्चित गंतव्य मतलब कई हमारी डेस्टिनेशन तय किए बिना चलते रहने का कोई अर्थ नहीं रह जाता, उसी तरह लक्ष्य विहीन जीवन निरर्थक हो जाता है। व्यक्ति को अपनी योग्यता एवं रुचि के अनुरूप ही अपने जीवन का लक्ष्य चुनना चाहिए। तप उन्नति का अनिवार्य माध्यम है। तप का अर्थ है मन और बुद्धि की ऊर्जा को लक, अपने लक्ष्य में लगाना और मार्ग में आए प्रलोभनों से विचलित न होना, उन्हें महत्व न देना। तप का अर्थ है प्रयास करना, परिश्रम करना, प्रलोभनों को ठुकराकर तपस्वी की तरह आचरण करना। तन मन और बुद्धि को एकाग्र कर निरंतर अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर होना। वही व्यक्ति लक्ष्य की प्राप्ति कर पाता है जो दृढ़ निश्चय और आत्मविश्वास से भरा होता है। कठिन परिश्रम ही लक्ष्य लक्ष्य प्राप्ति का आधार है। अर्थात जीवन में सफल होने के लिए हमारे लिए एक निश्चित लक्ष्य होना चाहिए और ये निश्चित लक्ष्य हम तभी प्राप्त कर सकते हैं जब हम दृढ़ निश्चय होंगे, आत्मविश्वास से भरे होंगे, अपनी ज़िंदगी में आई परेशानियों से विचलित नहीं होंगे। अब हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं आपका। सफलता, यह शब्द सुनते ही तन मन में प्रसन्नता का संचार हो जाता है। वह चाहे बच्चा हो या बूढ़ा, सबके चेहरे एक समान खिल उठते हैं। सफलता चाहे छोटी हो या बड़ी, उससे कोई अंतर नहीं पड़ता। सफलता स्वयं में खुशी, उत्साह तथा प्रेरणा का संगम है। सफलता पाने के लिए किसी विशेष प्रयत्न से अधिक आवश्यकता है ये तय करने की आखिर हम किस क्षेत्र में सफल होना चाहते हैं। कमज़ोर से कमज़ोर प्राणी भी अपनी शक्तियों को एक लक्ष्य पर केंद्रित कर उपलब्धि प्राप्त कर सकता है। अगर कोई कमज़ोर भी है लेकिन वो सारी शक्तियों को अपने एक ही लक्ष्य पर लगाए तो वो सफलता प्राप्त कर सकता है। बालक अर्जुन का लक्ष्य भेदन मशहूर है। उन्होंने पेड़ पर रखी लकड़ी की चिड़िया की एक आँख को लक्ष्य मानकर धनुष से बाण छोड़े। निरंतर टपकने वाले झरने की बूंदें भी शिलाओं का सीना चीर देती हैं। सब शक्तियों को एक और लगाने से सफलता स्वयं ही चरण चूमने लगती है। अब देखिए आपके लिए कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं। किस शब्द को सुनते ही तन मन में प्रसन्नता का संचार हो जाता है? सफलता, ये शब्द सुनते ही सबके मन में प्रसन्नता का संचार हो जाता है। एक और क्वेश्चन है, निरंतर टपकने वाले झरने की बूंदें किसका सीना चीर देती हैं? शिलाओं का। शिलाओं मतलब चट्टानों का। अब आगे चैप्टर देखते हैं। कल्पना कीजिए किसी उस यात्री की जिसकी कोई मंजिल नहीं। रेलवे स्टेशन पर खड़ा वह यात्री और विभिन्न दिशाओं की ओर ले जाती असंख्य रेलगाड़ियां जो उसे रेगिस्तानों, कश्मीर की वादियों, सागर की उठती गिरती लहरों, असम की हरी भरी पहाड़ियों, पंजाब के लहलहाते खेतों, गंगा यमुना के तटों और न जाने कहाँ कहाँ तक ले जा सकती हैं। परंतु क्या एक ही समय वह सब जगह जा सकता है? जाने के लिए उसे एक मंजिल चुननी होगी। इसके अभाव में तो यात्री वहीं खड़ा प्रतीक्षा करता रहेगा और समय बीत जाएगा।
जीवन में सफलता के लिए अपनी मंजिल का सही समय पर चुनाव अत्यंत आवश्यक है। प्रत्येक व्यक्ति की किसी खास काम में रुचि हुआ करती है। इस रुचि को पहचानने के लिए कभी कम तो कभी अधिक प्रयत्न करना पड़ता है। कोई भी कदम उठाने से पूर्व विचार अवश्य करना चाहिए कि आखिर हम चाहते क्या हैं, हमारा लक्ष्य क्या है। जब तक लक्ष्य साधा नहीं जाएगा उसे पाना दूभर है। जब तक हम लक्ष्य साधेंगे नहीं, जब तक हम लक्ष्य अपना बनाएंगे ही नहीं, तब तक उसे पाना मुश्किल है। ये लक्ष्य भी रुचि के अनुकूल ही होना चाहिए और हमारा लक्ष्य हमारी रुचि के, हमारी एबिलिटी के, हम जो चाहते हैं, हमारे जिसमें रुचि है उसके अनुकूल होना चाहिए। हर कोई अपनी रुचि के क्षेत्र में ही अच्छा काम कर सकता है। कोई अच्छा लेखक लेखक हो सकता है या वक्ता, स्पीकर। किसी की पेड़ पौधों में रुचि होती है तो किसी के अंतरिक्ष में विचरते असंख्य तारों में। कोई बड़ी बड़ी मशीनों को नियंत्रित करने में आनंद का अनुभव करता है तो कोई रंग और कूची उठाकर चित्र बनाने में। अब देखिए साइड में एक क्वेश्चन दे रखा है आपका, बताइए आपके जीवन का क्या लक्ष्य है। आपको बताना है कि आपके जीवन का क्या लक्ष्य है, आप क्या बनना चाहते हैं। अब आगे देखिए, अपने भीतर के व्यक्ति को पहचानना आवश्यक है। विश्व के सभी महान व्यक्तियों ने अपने अपने विशेष गुणों को पहचाना और निखारा, तभी सफलता, यश, समृद्धि ने उनके कदम चूमे। जीवन में सफलता पाने के लिए उसमें पूरी तरह डूब जाना जरूरी है। महत्वपूर्ण ये नहीं कि आप क्या काम कर रहे हैं, महत्वपूर्ण ये है कि आप उसे किस तरह कर रहे हैं। दूसरे का मुंह ताकने वाले कभी सफल नहीं होते। ये एक सच एक सच यह भी है कि अवसर आपको नहीं तलाशता, आपको सही अवसर की तलाश करनी पड़ती है। प्रकृति हमें काम में जुटे रहने की प्रेरणा देती है। बहती हवा, उगता डूबता सूरज, बहती नदियाँ, गिरते झरने मनुष्य को सदैव आगे बढ़ते रहने का संदेश देते हैं। इन्हीं की तरह से जुटा इन्हीं की तरह जो जुटा रहता है सफलता उसी के चरण चूमती है। जो इन्हीं की तरह दिन भर काम में लगा रहता है सफलता उसी को मिलती है। लक्ष्य निर्धारित करते समय हमें अपनी योग्यताओं पर विचार करना चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं। प्रकृति भी हमें यही सिखाती है, हर पदार्थ का अलग रंग रूप है, गुण है। हमें वही करना चाहिए जो हम अच्छी तरह कर सकते हैं। कोई कवि बन सकता है, कोई अभिनेता, कोई वैज्ञानिक तो कोई खिलाड़ी। किसी की कोई किसी से तुलना नहीं की जा सकती। प्रत्येक व्यक्ति की रुचियाँ एवं योग्यताएं भिन्न भिन्न होती हैं, मतलब कोई किसी से किसी का कंपैरिजन नहीं हो सकता। सबकी अपनी अपनी एबिलिटीज़ होती हैं, कोई कुछ कर सकता है, कोई कुछ। अब एक और क्वेश्चन देखा है आपका साइड में, मनुष्य को आगे बढ़ते रहने का संदेश कौन देता है? प्रकृति देती है। जैसे कि इसमें बहती हवा, उगता डूबता सूरज, बहती नदियाँ, गिरते झरने, हमेशा हमें आगे बढ़ते रहने का संदेश देती हैं। अब आगे देखते हैं चैप्टर। संसार के जो व्यक्ति अपना जीवन लक्ष्य मानवता को आधार बनाकर चुनते हैं वे महान कहलाते हैं। उनके विचार और काम समय की सीमा पार कर अमर हो जाते हैं। वे दूसरों के लिए प्रेरणा के स्रोत बन जाते हैं। ऐसे व्यक्ति दृढ़ निश्चय और आत्मविश्वास से भरे होते हैं। उनके चरित्र की आभा उनके व्यक्तित्व में झलकती है।
अब देखिए क्वेश्चन साइड में दे रखा है, किसके चरित्र की आभा उनके व्यक्तित्व में झलकती है? जो व्यक्ति दृढ़ निश्चय और आत्मविश्वास से भरे होते हैं, जो व्यक्ति महान होते हैं, उनके चरित्र की आभा उनके व्यक्तित्व में झलकती है। अब आगे चैप्टर, जो दूसरे की सलाह पर अपनी निश्चित दिशा त्याग देते हैं, जो क्षण क्षण में हर पल पल में विचार बदलता है, ऐसा व्यक्ति संसार में कोई महान कार्य नहीं कर पाता। जो दूसरे की एकदम सलाह पे उसने अपना मन बदल दिया, ऐसा कोई, ऐसा व्यक्ति कोई महान कार्य नहीं कर पाता। हल्की हवा के झोंके भी जिस वृक्ष को गिरा दे, वह किसी को फल फूल क्या देगा। बड़ी बड़ी आंधियों को झेलने का साहस रखने वाले वृक्ष ही दूसरों की भूख दूर करते हैं, किसी का आश्रय स्थल बनते हैं। जो व्यक्ति दूरदर्शी है, मतलब दूर की सोच रखता है, अपनी सूझबूझ से आने वाली परिस्थितियों पर सोच विचार कर कदम उठाता है, दूसरों की सुनता है, लेकिन करता वही है जो उसे सही लगता है, उसे बड़ी से बड़ी बाधा भी नहीं हिला पाती। वह हिम्मत नहीं हारता है और हर दिशा में सफलता पाता है। लक्ष्य सिद्धि का मुख्य आधार परिश्रम है, मतलब लक्ष्य को जो हम पा सकते हैं उसका मुख्य आधार परिश्रम है, मतलब मेहनत। संकल्प दृढ़ हो तो क्या नहीं हो सकता। हमारा अगर जो निश्चय है वो दृढ़ हो तो हम क्या नहीं कर सकते। ताजमहल जैसी कलात्मक भव्य इमारत बन सकती है। चीन की सैकड़ों मील लंबी दीवार, मिस्र के महान पिरामिड मनुष्य के पक्के इरादे तथा मेहनत के ही परिणाम है। मेहनत नहीं करते ये लोग तो ये भी इमारतें नहीं बन पाती। पक्के इरादे वाले धुनी लोग ही एवरेस्ट की चोटी पर विजय पताका फहरा पाए और अटलांटिक महासागर को लांघ पाए, चाँद तक पहुँच सके और अंतरिक्ष के चक्कर लगा पाए। जिन जो संकल्प जिनका दृढ़ता वही ये सब काम कर पाए। मेहनत की पूंजी हम सबके पास है, उसका अधिकाधिक उपयोग कर हम भी अपना जीवन सफल बना सकते हैं। हम सबके पास मेहनत की पूंजी है, लेकिन उसको सिर्फ यूज़ करना है, हमें मेहनत करनी है, तभी हम जीवन सफल हो सकते हैं। यदि श्रम पूर्वक पसीना बहाओगे तो सफलताएँ मुस्कुराकर गले लगाएँगी, लक्ष्य ही मंजिल बन जाएगा और जीवन सफल हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन और दे रखा है साइड में, बताइए लक्ष्य सिद्धि का मुख्य आधार क्या है? परिश्रम, मेहनत है। यह आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ। Now homework time, आपको आपके पार्ट दो में आए बीस टफ वर्ड्स लिखने हैं और वर्ड्स मीनिंग मीन्स शब्द अर्थ लिखने हैं। Okay, thank you and good bye.